गुलाब चंद कटारिया नेता बीजेपी इस वक्त कुछ कह रहे हैं, सीधे वहीं चलते हैं।
सकता है कि कल वो जी।
पर आरोप लगाने वालों को हमने पहले दिन से कहा कि आप अगर डूबोगे तो अपने घर के ही झगड़ों से डूबोगे, हमारे कारण से नहीं डूबने वाले हो, और आज उसका परिणाम आया। लेकिन एक बात जो मैं राजस्थान के मुख्यमंत्री जी को भी और राज्यपाल जी से भी निवेदन करना चाहता हूँ, ये सरकार आज की तारीख में अल्पमत सरकार है और अल्पमत सरकार केवल सरकार को टिकाए रखने के लिए मंत्रिमंडल के झुंझुने बांटने का जो काम करेंगे वो लोकतंत्र के साथ न्याय नहीं। मैं सोचता हूँ मंत्रिमंडल बढ़ाने का इनका अधिकार है मुख्यमंत्री का, लेकिन अब जिस स्थिति में आ गए हैं उसमें ये तय नहीं है कि इनके पास बहुमत है कि नहीं है। मैं सोचता हूँ राजस्थान की विधानसभा के फ्लोर पर बहुमत सिद्ध होने के बाद ही मंत्रिमंडल का विस्तार करें तो जनता के प्रति न्याय होगा। बाकी तो केवल ये मंत्रिमंडल बांट करके और सचिव बांट करके और गाड़ियां पकड़ा करके बहुमत सिद्ध करने का प्रयास करोगे, लोकतंत्र के साथ एक तरह से चीरहरण का काम होगा। अगर दम है तो पहले हाउस के फ्लोर पर अपना बहुमत साबित करें और उसके बाद मंत्रिमंडल का विस्तार करें तो जनता में एक अच्छी प्रतिक्रिया जाएगी। हमने तो दूर खड़े रह कर के सारा दृश्य देखा है कि हम ये जो आपस में जो लड़ाई है इसके परिणाम से क्या बनता है। मैं सोचता हूँ कि जो परिणाम आना था वो आ गया, अब आगे की क्या स्ट्रेटेजी बनेगी मैं और मेरी पार्टी के सब प्रमुख लोग बैठ करके चर्चा करेंगे और चर्चा करने के बाद भारतीय जनता पार्टी किस तरफ किस कदम उठाएगी ये सबके सामूहिक निर्णय पर हम करेंगे। पर मैं इतना फिर आग्रह कर रहा हूँ कि मंत्रिमंडल का विस्तार इस अल्पमत की आज की सरकार को अधिकार नहीं है। अच्छा हो निर्णय करने के पहले बहुमत हासिल करके फिर जाए।
आपने कहा कि विधानसभा में पहले फ्लोर टेस्ट पास करे, बहुमत साबित करे, तो क्या बीजेपी डिमांड कर रही है क्या फ्लोर टेस्ट?
ऐसा है कि ये सारा का काम तो हम सब लोग आज देख रहे हैं जैसी स्थिति हुई है, क्योंकि अब सरकार का टूटन तय हो गया, पार्टी दो टुकड़ों में बढ़ गई, यह तय हो गया। अब किसकी क्या स्थिति बनती है क्या नहीं, लेकिन आज की तारीख में ये संदेह के घेरे में तो आ ही गया कि सरकार के पास बहुमत है या नहीं है। मेरा ये कहना है कि बहुमत है या नहीं, इसका निर्णय न तो आज मैं कर सकता हूँ न जनता कर सकती है। राजस्थान की विधानसभा का फ्लोर ही इसको निर्णय करेगा। अच्छा होगा लोकतंत्र के हित में कि विस्तार करने का अधिकार यदि विधानसभा से बहुमत इनके पक्ष में आ जाता है तो करेंगे, तो लोकतंत्र का सम्मान होगा, बाकी लोकतंत्र की अपमान होगा।
सर, पार्टी की तरफ से इस मामले में राज्यपाल से मिलने का कुछ समय लिया गया है कि फ्लोर टेस्ट कराया जाए।
मतलब आप मांग नहीं करते बस वो
और दूसरी बात ये कि फ्लोर टेस्ट से पहले क्या पार्टी अपने विधायकों को एक साथ रखने की कोई रखेगी किसी तरह की?
देखो, हमें तो अभी तो शाम तक और देखेंगे, लेकिन ये तो स्थिति साफ आ गई कि अभी सरकार टूट गई। अब इस सरकार के साथ कौन किसके साथ है किसके साथ नहीं है, इसका निर्णय तो समय बताएगा या फ्लोर ही बता सकता है। हम तो ये आज की तारीख में मानते हैं कि ये सरकार जनता का विश्वास खो चुकी है, इसके पास बहुमत नहीं है। प्रमाणित करना चाहे तो हाउस ही प्रमाणित कर सकता है और कोई प्रमाणित करने वाली संस्था है नहीं।
राज्यपाल से मिलकर आप मांग तो करेंगे इस बारे में?
अभी हम बैठेंगे तो विचार करेंगे, अभी तो स्थिति आगे बढ़ने दीजिए। हम तो दूर से देख रहे हैं और देखने के बाद निर्णय करते हैं।
वेट एंड वॉच की स्थिति है।
बिल्कुल कर रहे हैं ना, वही आपने देखा कि हमने वेट और वॉच किया जो ये हुआ।
फ्लोर टेस्ट से पहले क्या पार्टी को अपने विधायकों को एक साथ रखने की जरूरत पड़ेगी?
<laughs> ऐसा आवश्यक समझेंगे तो करेंगे, बाकी कोई ऐसी आवश्यकता नहीं महसूस है तो नहीं करेंगे। और जिस समय कुछ अगर पार्टी महसूस करेगी तो सब लोग मिलकर निर्णय करेंगे और उसके बाद तय करेंगे।
क्या sachin pilot की आरएलपी के जरिए एंट्री कराएंगे?
आरएलपी <laughs> ये बता सकते हैं आरएलपी?
ये आप थोड़ा आप भी बोलो, इधर आ जाओ, आ जाओ मेरी तरफ आ जाओ यहाँ।
<laughs> हाँ, इधर आ जाओ, आओ इधर आ जाओ, यहाँ आप इधर।
तो बीजेपी नेता गुलाब चंद कटारिया साफ तौर पर कहते हुए कि भाई मंत्रिमंडल विस्तार तभी करें, पहले उससे पहले फ्लोर टेस्ट होना बहुत जरूरी है, क्योंकि नंबर गेम, अब सारा मामला नंबर गेम पे आ गया है और बीजेपी ये कह रही है कि अल्पमत में है अशोक गहलोत की सरकार। अब आगे क्या होगा इंतजार करना होगा, पल पल की जानकारी आपको हम देंगे, यहां पर बने रहे हमारे साथ, लेकिन रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, देखते रहिए आज तक।
3 at 3 में ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। श्वेता और मीनाक्षी मेरे साथ जुड़े हुए हैं और लगातार बड़ी खबर पर हमारी नजर बनी हुई है जो कि राजस्थान से आ रही है। राजस्थान में सियासी सरगर्मी तेज है, लेकिन इस बीच बीजेपी नेता गुलाब चंद कटारिया की ओर से भी बयान आया। उन्होंने कहा है कि अशोक गहलोत सरकार अल्पमत में है, लेकिन हम ये कहने वाले कोई नहीं होते। फ्लोर टेस्ट किया जाए, उसमें ये साबित हो कि अल्पमत में है ये सरकार या फिर बहुमत में है, और उसके बाद ही मंत्रिमंडल का विस्तार किया जा सकता है। तो ये अहम बातें गुलाब चंद कटारिया की ओर से की गई।
बिल्कुल, तो लगातार गुलाब चंद कटारिया ने ये बात कही थी और जी बिल्कुल, तो साफ तौर पर कहा गया कि पहले बहुमत साबित करिए सरकार और उसके बाद मंत्रिमंडल का विस्तार, क्योंकि गाड़ियां और बंगले देने का कोई मतलब नहीं अब बनता है, जबकि स्थिति साफ नहीं है।
पहले बहुमत साबित करे ये सरकार।
श्वेता सिंह लगातार हमारे संवाददाता sachin pilot के घर से हमारे साथ बनी हुई हैं। श्वेता, लगातार यहां पर घटनाक्रम बदलता जा रहा है कि एक चीज जुड़ती जा रही है। अभी तक बीजेपी पूरे सीन से कह लीजिए कि वो आउट थी, आरोप भले ही लगाए जा रहे थे लेकिन कैमरे के सामने एक तरह से नहीं थी, लेकिन अब खुलकर बीजेपी सामने आई है और अब कह रही है कि जब तक बहुमत साबित नहीं होगा आगे बढ़ने नहीं दिया जाएगा, यानी कि मंत्रिमंडल विस्तार अब नहीं कर सकते अशोक गहलोत।
जी, इसमें सबसे बड़ी चीज तो ये है श्वेता कि अगर अभी तक भारतीय जनता पार्टी खामोश थी तो वो ये देखना चाहती थी कि क्या sachin pilot को मना लिया जाए। देखिए, क्योंकि sachin pilot और बीजेपी के बीच बातचीत चल रही है या नहीं, ये तो सिर्फ कांग्रेस के आरोपों में था। न sachin pilot ने इसके बारे में कहा था, न भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ऐसा कहा गया था, न कोई ऐसी तस्वीरें सामने निकल कर आई थी कि कोई औपचारिक बातचीत दोनों के बीच चल रही है। बीजेपी इंतजार भी करना चाहती थी कि sachin pilot को लेकर रुख क्या होता है। अब अगर sachin pilot के साथ 22 विधायक हैं तो सीधे सीधे राजस्थान की सरकार संकट में है और 109 की जो गिनती बताई जा रही है वो नहीं है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी खुद भले ही कुछ इनिशिएट करे या न करे, लेकिन वो इतना तो चाहेगी ही कि कांग्रेस की जो वहां पर गहलोत सरकार है वो अपनी मेजॉरिटी प्रूव करने के लिए बाध्य हो जाए। और ये जो अंतिम समय में अगर वाकई अशोक गहलोत को आधिकारिक तौर पर फ्लोर पर यह कहा जाता है कि आप प्रूव कीजिए, हालांकि उसका सीधा मतलब यह भी हो जाएगा कि अगर वो आंकड़े ले आते हैं तो 6 महीने के लिए सेफ हो जाएंगे, लेकिन अगर इस समय बीजेपी की तरफ से ये डिमांड उठाई जा रही है तो ये मौजूदा राजस्थान सरकार के लिए पेशानी पर बल डालने वाला मामला है।
एक मुश्किल जरूर यहां पर दिखाई दे रही है, लेकिन शरद ये बताइए, जिस तरह से नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया ने अपना स्टेटमेंट सामने रखा, ये अभी सिर्फ ये कहा गया कि आप बहुमत साबित करिए, लेकिन बीजेपी की तरफ से अभी ऑफिशियली ये डिमांड नहीं किया गया है। बीजेपी के रुख से क्या तस्वीर आप राजस्थान में उभरती हुई देख रहे हैं?
देखिए, पर्दे के पीछे बीजेपी बहुत कुछ कर रही है, इस बात से समझा जा सकता है कि यही गुलाब चंद कटारिया जब घर से निकले इस मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए तो उन्होंने कहा कि ये हम फ्लोर टेस्ट की मांग नहीं करेंगे, और ये इस घटनाक्रम के बाद अब कह रहे हैं कि हम फ्लोर टेस्ट करना चाहिए। तो समझा जा सकता है कि बीजेपी के अंदर भी कई धड़े हैं और कई तरह की परेशानियां बीजेपी के अंदर भी है, जिससे बीजेपी अभी खुलकर सामने नहीं आ रही है। इस बीच बड़ी खबर यह आ रही है कि जतिन प्रसाद ने sachin pilot के पक्ष में ट्वीट किया है और कहा है कि उनकी जो मेहनत है उसे इनकार नहीं किया जा सकता, उसको कोई टेक अवे यानी वापस नहीं ले सकता है। ये भी खबर हमारे पास आ रही है कि दीपेंद्र हुड्डा भी कांग्रेस आला कमान से बात कर रहे हैं कि sachin pilot को इस तरह से नहीं जाने दिया जाए, यानी कांग्रेस के अंदर जो यंग ब्रिगेड बचा है वो सचिन होता हुआ दिख रहा है। तो एक सियासी लड़ाई हो सकता है कि दिल्ली में भी शुरू हो जाए, प्रियंका गांधी के जरिए सोनिया गांधी तक ये बात पहुंचाई जाए कि sachin pilot को कांग्रेस में वापस लाने की कोशिश, वापस तो है ही, कांग्रेस में एक सम्मान दिलाने की कोशिश उनकी हो।
जी।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।